वो तो दोस्तों क्या आपके पास भी एक पुराना स्मार्टफोन है जो कि दोस्तों अभी के टाइम के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा पुराना हो चुका है, जिसमें कि दोस्तों आपको two G B, three G B, four G B इसी तरह के बहुत ही ज़्यादा कम रैम देखने को मिलती है। एंड साथ ही दोस्तों वहाँ पे आपको कोई ज़्यादा स्टोरेज भी नहीं देखने को मिलती है। एंड साथ ही उसमें जो चिपसेट यूज़ किया गया है अभी करंट टाइम के हिसाब से बहुत ही पुराना चिपसेट हो गया है। बट उस स्मार्टफोन के साथ आप गेमिंग करना चाहते हो, अगर गेमिंग करते हो तो वहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा लैग देखने को मिलती है, बहुत ही ज़्यादा आपका गेम अटक के चलती है, बहुत ही ज़्यादा फंसती है आपके इस फ़ोन में। तो अगर आप चाहते हो कि आप उसी पुराने स्मार्टफोन में एक अच्छा गेम प्ले कर सको, उसी स्मार्टफोन में दोस्तों आपको लैग ना देखने को मिले, तो आप बिल्कुल ही सही जगह पे आए। बिकॉज दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको ऐसी दो चीज़ें बताने वाला हूँ। फर्स्ट तो एक ऐसा सेटिंग बताने वाला हूँ जिससे अगर आप एनेबल करते हो तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं दोस्तों आपका जो पुराना के मुकाबले अगर इस सेटिंग को एनेबल करने के बाद गेम खेलते हो तो आपको बहुत ही ज़्यादा कम लैग देखने को मिलेगी। चाहे फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका फ़ोन कभी भी का हो, कितना भी पुराना स्मार्टफोन है, बट सभी स्मार्टफोन में ये सेटिंग रहता है, बट आपको पता नहीं है, आपको मालूम नहीं रहता है। बस इस सेटिंग को जैसे ही आप ओपन करोगे एंड साथ ही एक दूसरा जो आपको एक टिप्स बताने वाला हूँ, और इस दोनों टिप्स एंड ट्रिक को आप अच्छी तरह से अप्लाई करते हो अपने फ़ोन में, तो मैं गारंटी के साथ आपको बोल सकता हूँ कि पहले के मुकाबला आपका जो जो भी गेम फंसता था, जो भी आप गेमिंग करते हो तो उस पर हाई ग्राफिक्स गेम जितना भी फंसता था वो कभी भी नहीं फंसेगा। बट एक बात मैं बताऊंगा कि वीडियो को आप एंड तक देखना, बिकॉज दोस्तों इस सेटिंग का एनेबल करने का एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज भी है, उसे आप अच्छे से सुन लेना। ये नहीं कि दोस्तों आप जाके सिर्फ एनेबल कर लेना एंड बाद में जो भी आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़े। तो इसीलिए बोलूँगा कि वीडियो को आप स्किप मत करना, एंड तक देखना, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो होने वाली है। तो चलिए कर लेते हैं वीडियो को फटाफट start without wasting a second. तो चलिए अब सबसे पहले मैं अभी स्टेप नंबर वन करके दिखाता हूँ, जो सेटिंग्स है वो आप किस तरह से एनेबल कर सकते हो, वो मैं अभी आपको लाइव अपने फ़ोन के स्क्रीन पे करके दिखाऊंगा किस तरह से आप अपने फ़ोन में इस सेटिंग को एनेबल कर सकते हो। तो चलिए मैं ले चलता हूँ आपको अपने फ़ोन स्क्रीन पे।
तो सिंपली से आप आज को मेरे फ़ोन की होम स्क्रीन, चलिए आप नेक्स्ट दिखाता हूँ किस तरह से आप सेटिंग को एनेबल कर सकते हो। उसके लिए सबसे पहले आप अपनी सेटिंग को ओपन कर लेना एंड सेटिंग को ओपन करने के बाद नेक्स्ट सबसे पहले आपको स्क्रॉल करके नीचे चला जाना। नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पे एक सेशन दिख रहा है अबाउट फ़ोन, तो सिंपली से अबाउट फ़ोन वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद सिंपली से आपको यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिल रहा है वर्जन, तो सिंपली से आप इस पर क्लिक कर देना। इस पर जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ पे जो आपको सबसे पहला वाला ऑप्शन दिख रहा है बिल्ड नंबर, तो इस पर आपको दोस्तों थ्री या फोर टाइम से ऊपर ही आपको यहाँ पे दोस्तों आपको क्लिक करना है। एंड नेक्स्ट दोस्तों आपका जो भी होम स्क्रीन का पासवर्ड है सिंपली से उसे यहाँ पे एंटर कर देना है। जैसे आप एंटर करोगे यहाँ पे देख रहे हो you are now in developer mode, तो ये डेवलपर मोड एनेबल हो जाएगा। तो एक बात बता देता हूँ, जब सबका फ़ोन में अलग अलग ये जो बिल्ड नंबर है सबके फ़ोन में अलग अलग जगह पे लिखा रहता है, तो सिंपली से आप बिल्ड नंबर को सर्च कर लेना एंड बिल्ड नंबर को सर्च करके सिंपली से आप वहाँ पे दो चार पाँच बार क्लिक कर लेना। चलो डेवलपर ऑप्शन तो ऑन हो चुका है। चलिए आप नेक्स्ट आपको करना क्या है, सिंपली से बैक जाना है एंड बैक जाने के बाद यहाँ पे आपको दिख रहा है एडिशनल सेटिंग, तो सिंपली से एडिशनल सेटिंग पे आप क्लिक करना एंड जैसे ही आप थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे जाते हो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा है डेवलपर ऑप्शन, जो कि दोस्तों अब जस्ट मैंने एनेबल किया है, तो सिंपली से आप इसे क्लिक कर लेना। उसके बाद देख सकते हो आप डेवलपर ऑप्शन के अंदर आज को, तो आपको वो सेटिंग एनेबल कहाँ से करना है, तो सिंपली से आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। जैसे ही आप दोस्तों नीचे करके यहाँ पे यहाँ पे आपको एक सेशन दिखेगा हार्डवेयर एक्सेलरेटेड रेंडरिंग, तो सिंपली से इसी वाले सेशन में आपको वो सेटिंग देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे आप देख रहे हो दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख रही है force four X M S A. Simply से दोस्तों यही वो सेटिंग है जिससे आप एनेबल करोगे देन दोस्तों आपका जो वो गेम है, आपका जो जो भी लैग करता है, जो भी गेम आपका कितना भी पुराना फ़ोन है, सिंपली से उस फ़ोन में अगर ये सेटिंग को आप सिंपली से इनेबल कर देते हो, जैसे ही आप इनेबल करोगे आपका गेम दोस्तों फोर इंटू आपका और भी अच्छा गेम चलने लगा, जो भी लैग प्रॉब्लम था वो सब आपका सॉल्व हो जाएगा।
वेल, तो स्टेप नंबर वन तो आप अच्छी तरह से समझ गए होगे किस तरह से आप अपने फ़ोन में उस सेटिंग को एनेबल कर सकते हो जिस सेटिंग से हेल्प से दोस्तों आपका जो लैग का इशू था, जो गेम फंसता था, वो सब सॉल्व हो सकता है। तो चलिए आप नेक्स्ट बात करते हैं step number two and last step की। तो ये क्या है, ये सिंपली से यह है कि दोस्तों सिंपली से आप एक चीज़ हमेशा देखना कि आपके फ़ोन में कितना भी कम स्टोरेज है, तो स्टोरेज को आप जितना भी फ्री रखोगे, जो भी अनवांटेड वीडियोज़ हैं, फोटोज़ हैं, ऐप्स हैं, तो उसे आप डिलीट करके रखना जिसे आप रेगुलर यूज़ में नहीं लेते हो। तो उससे होगा कि जितना ज़्यादा आपका स्टोरेज फ्री रहेगा उतना ज़्यादा आपका जो गेम है, गेमिंग एक्सपीरियंस है वो सुधरने वाली है। दोस्तों आप फ़ोन कितना भी महंगा ले लो दोस्तों, अगर उसमें रैम कितना भी है, अगर आप अपने स्टोरेज को फुल रखते हो देन आपको वहाँ पे अच्छी एक्सपीरियंस नहीं देखने को मिलेगा, चाहे और डेली यूज़ की बात करो या फिर दोस्तों आप गेमिंग एक्सपीरियंस की बात करो, तो मेक श्योर करना कि आपके फ़ोन में दोस्तों जो भी स्टोरेज है उसे आप क्लियर करके रखना। एंड साथ ही शुरुआती के वीडियो में मैंने एक बात और बताया था, अगर इस सेटिंग को आप एनेबल करते हो तो वहाँ पे एक डिसएडवांटेज भी आपको देखने को मिलेगी। सो उसके बारे में बात कर लेते हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा ये सेटिंग है वो एनेबल करने से होता क्या है। तो सिंपली से अगर इस सेटिंग को आप एनेबल करते हो तो आपके प्रोसेसर की जो भी क्षमता रहती है, जो भी पावर्स रहते हैं, जितना भी काम करने की ताकत रहती है, तो उस सभी को यूज़ करके दोस्तों आपके लिए काम करता है। तो सिंपली से इससे आपको एक अच्छा गेम प्ले देखने को मिलती है, आपका फ़ोन अच्छा एक्सपीरियंस आपको अपने फ़ोन में देखने को मिल जाती है। एंड इस कारण से दोस्तों आपका जो बैटरी है वो बहुत ज़्यादा ड्रेन होती है। तो यही एक बात थी कि जो दोस्तों आप ये मेक श्योर कर लेना जब भी इस सेटिंग को एनेबल करके आप गेम प्ले देखोगे, खेलोगे या फिर कोई भी हाई ग्राफिक्स वाला काम करोगे, देन वहाँ पे आपको बैटरी ड्रेन ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो और कोई बड़ी इशू नहीं है इससे, तो ये चीज़ भी आप अच्छी तरह से अपने माइंड में देख लेना। तो आई होप कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आए। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। एंड दोस्तों इसी तरह के और भी आपके मन में कोई सवाल है या फिर दोस्तों आप कोई प्रॉब्लम्स है तो नीचे आप कमेंट में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो एंड डेफिनेटली दोस्तों मैं उसका आंसर दूंगा, रिप्लाई दूंगा। या फिर अगर वो प्रॉब्लम आपका वीडियो बनाने लायक होगा तो मैं डेफिनेटली इसे वीडियो बना के उसका सॉल्यूशन लाऊंगा। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इसी तरह के वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।